और भी सेक्टर है एग्रीकल्चर को अगर आप देखें तो वहाँ भी काफ़ी कुछ काम हो रहा है। आज आ नहीं पाया जो कि हमारे उन एक जो मेंबर थे वो उस पर एग्रीकल्चर पे बात करने के लिए। तो बहुत सारे सेक्टर हैं, क्या आप कुछ स्पेसिफिक बता सकते हैं कि किसमें बच्चों को थोड़ा जाना चाहिए? कहना बहुत आसान है कि बहुत ईजी है, सब कुछ अवेलेबल है, आप इंटरनेट पे चले जाओ मिल जाएगा, वो कहने में बहुत अच्छा लगता है। लेकिन टेक्निकली अगर आप काम कर रहे हैं तो उसमें ये चीज़ क्या कुछ पॉइंट आउट हो सकता है कि कहाँ जाना चाहिए जहाँ पे आपको कम कॉस्ट में अगर मैं कुछ शुरू करना चाहूँ तो वहाँ पे एक छोटे पेन पे भी, छोटे शहर में भी चीज़ों को स्टार्ट कर पाऊँ।
देखिए, स्टार्टअप के ज़माने में सेक्टर्स बहुत सारे हैं, लेकिन अगर बिहार में संभावनाओं की कोशिश की जाए स्टार्टअप के पर्सपेक्टिव से तो चार पांच सेक्टर जो मैं रेकमेंड करूंगा उसमें डेफिनेटली एग्रीटेक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं। बिहार में एग्रीकल्चर is prominent. फिर दूसरा सेक्टर जो है मेरे हिसाब से एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्सपोर्ट इंपोर्ट, जो हम बहुत ही कम पैसे से भी चालू कर सकते हैं, पांच लोग मिलके भी स्टार्ट कर सकते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट को लेके। तीसरा जो सेक्टर है food processing, which is very important. चौथा जो मैंने गवर्नमेंट को भी सजेस्ट किया था वो था कि बिहार में ऑलमोस्ट एक बॉर्डर स्टेट होने की वजह से हमारे पास बहुत सारे एयरपोर्ट हैं छोटे-छोटे, ऑलमोस्ट सारे डिस्ट्रिक्ट में। तो हम अपने युवाओं को ड्रोन के ऊपर बहुत सारे ट्रेनिंग दे सकते हैं, जिसका उपयोग बहुत सारे चीज़ों में भविष्य में होने वाला है। तो इस तरह से बहुत सारी संभावनाएं हैं जो हम एक्सप्लोर कर सकते हैं लिमिटेड रिसोर्सेज होने के बावजूद भी, और जिनका फ्यूचर बहुत आगे चल के अच्छा है।
नहीं, इसी में एक छोटा सा और मैं क्वेश्चन ऐड करूंगा कि थोड़ा अगर ऐप पे आप कुछ बता पाएँ, क्योंकि बच्चे आज की डेट में ना बहुत कुछ इंटरनेट से तो देख ही लेते हैं। अगर कोई बच्चा अगर ऐप की साइट पे जाना चाहता है, कुछ प्रोडक्ट जैसे आपने बताया बनाना चाहता है, तो क्या कुछ उसका शॉर्टकट फॉर्मूला भी है या ऐप में? देखिए आज की डेट में ऐप बनाने जाते हैं तो उसकी अपनी एक बहुत बड़ी कॉस्टिंग है, और जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वहाँ ऐप एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर और इंपॉर्टेंट पैरामीटर भी हो गया कनेक्टिविटी के पॉइंट से, तो क्या उसमें कुछ एडवाइस कर सकते हैं आप?
देखिए, आप लोगों ने बजवर्ड आजकल सुना होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, इन सब के बारे में। तो अगर आप बहुत सारे ऐसे युवा हैं जो जिसमें माइक्रोसॉफ्ट हो गया है ना, गूगल हो गया, अमेजन हो गया, ये लोग फ्री क्लाउड सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, एज्योर पे उस तरह की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हैं जहाँ पे आप खुद लर्न कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, और छोटे-छोटे ओपन सोर्स हैं जिसके ऊपर आप काम करके अपना खुद का प्रोडक्ट या ऐप डेवलप करके मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं बहुत ही कम पैसे में। और अगर आपने अच्छा किया तो गूगल से, अमेजन से फंडिंग भी मिल जाती है। और हम लोग दुबई में, चूँकि मैं दुबई में मेरा बिजनेस है, दुबई में जब मैंने वहाँ के बहुत सारे एंटरप्रेन्योर से मिला तो उन्होंने बोला कि हम बिहार से हैं और बिहार में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं कैसे करें। और आज हम यूथ कॉन्क्लेव में यही चाहते हैं कि दुबई में रहने वाले जो एंजल इन्वेस्टर हैं और हमारे यूथ हैं, अगर किसी तरह का कुछ अच्छा आइडिया लेकर आते हैं तो we are there to help you.